नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल JARDHARI CLASSES में। दोस्तों उत्तराखंड जिला सीरीज़ में आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं उत्तरकाशी जनपद के बारे में। ये जो सीरीज चल रही है हमारी उत्तराखंड जिला सीरीज़, सभी जिलों के बारे में हम यहाँ पे डिटेल्स चर्चा करेंगे। एक जिला हमारा कंप्लीट हो चुका है टिहरी जिला। तो अभी तक अगर आपने टिहरी जिला नहीं देखा है तो टिहरी जिले पे हम कंप्लीट वीडियो बना चुके हैं, तो उसको आप ज़रूर देखिएगा। और टिहरी से ही सीमा बनाता है जो टिहरी के उत्तर में स्थित है, मैंने आपको बताया था टिहरी वाली सीरीज़ में, वो है आपका उत्तरकाशी, जिसको आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों हम आपके लिए लेकर आ रखे हैं uttarakhand gk ऐप, जिसमें आपको उत्तराखंड सामान्य ज्ञान detail notes, MCQ practice set, Uttarakhand previous year paper, quiz और डेली करंट अफेयर्स देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए सर्च कीजिए प्ले स्टोर में uttarakhand gk और सर्च रिजल्ट में देखिए उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से एसजे ग्रुप का ऐप और इसको इंस्टॉल कीजिए और इसको एंजॉय कीजिए। और हाँ, यदि आपको ऐप पसंद आता है तो इसे 5 रेटिंग देना बिल्कुल ना भूलें।
दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कुछ पॉइंट मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि कौन-कौन से पॉइंट हम आज यहाँ पे उत्तरकाशी जनपद के कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे उत्तरकाशी के इतिहास के बारे में, फिर भूगोल के बारे में, और यहाँ पे राष्ट्रीय सीमाएं, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं, नेशनल हाईवे यानी राष्ट्रीय राजमार्ग कौन-कौन से उत्तरकाशी जनपद में, प्रमुख दर्रे और प्रमुख बुग्याल यहाँ पे आज पार्ट वन में कवर करने वाले हैं। इसका जो पार्ट टू आएगा उसमें हम प्रमुख मंदिर, पर्यटक स्थल और मेले कवर करेंगे, और पार्ट थ्री में हम प्रमुख नदियाँ, ग्लेशियर्स, परियोजनाएं, ये सारे टॉपिक कवर कर लेंगे। तो तीन पार्ट में ही यहाँ पे आपका उत्तरकाशी जनपद मैं कंप्लीट कराने की कोशिश करूँगा। और आज हाँ एक और टॉपिक भी है आज, प्रशासनिक ढांचा भी यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देखते हैं। देखो ये तो मैप है, मैप आपको ऐसी बनाना है, बड़ी यहाँ पे काफ़ी मेहनत से मैंने यहाँ पे आपको ये मैप बनाने की कोशिश की है यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने सभी इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं उत्तरकाशी जनपद के बारे में जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ, वो सारी चीज़ें मैंने इस मैप में दर्शा रखी हैं। तो ये है यहाँ पे उत्तरकाशी, जो मुख्यालय है उत्तरकाशी जनपद का। ये तो पूरा खैर उत्तरकाशी जनपद का मैप है, और मुख्यालय यहाँ पे आपका उत्तरकाशी जनपद जो कि वरुणावत पर्वत की गोद में बसा हुआ है। पहले उत्तरकाशी के इतिहास पे दृष्टि डालते हैं। तो जो उत्तरकाशी है, उत्तरकाशी को यहाँ पे इसको बाड़ाहाट और सौम्यकाशी के नाम से भी जाना जाता है। कौन कौन से नाम से? बाड़ाहाट और सौम्यकाशी। अब देखो इसको सौम्यकाशी क्यों कहते हैं। तो उत्तरकाशी जहाँ पर बसा हुआ है, ये बसा है वरुणावत पर्वत की गोद पर। ये वरुणावत पर्वत है और इधर पूरा ये उत्तरकाशी बसा हुआ है, तो काफ़ी बड़ा ये पर्वत है। तो वरुणावत पर्वत की गोद पर बसा हुआ है उत्तरकाशी, आपको नोट करना है। और वरुणावत पर्वत के जहाँ पे वरुणावत पर्वत पर्वत है, इसके दोनों ओर से, मतलब इधर से अस्सी गंगा आ रही है, ये अस्सी गंगा है, भागीरथी की प्रमुख सहायक नदी है, और ये है यहाँ पे वरुणा नदी। तो वरुणा नदी और अस्सी गंगा के बीच है आपका वरुणावत पर्वत, और यहीं पे बसा है आपका उत्तरकाशी। तो इसीलिए इसको वरुणावत पर्वत में अस्सी गंगा और वरुणा नदी के बीच बसे होने के कारण उत्तरकाशी को क्या कहा जाता है? सौम्यकाशी कहा जाता है। अब ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि एक काशी किसको कहा जाता है? वाराणसी को भी कहा जाता है। तो वाराणसी में भी क्या है, जो वाराणसी को काशी इसलिए कहा जाता है कि वहाँ पे भी क्या है, अस्सी गंगा और वरुणा गंगा है और उन्हीं के बीच बसा हुआ है काशी या वाराणसी। तो इसीलिए इसी प्रकार से यहाँ पे भी अस्सी गंगा और वरुणा नदी होने के कारण उत्तरकाशी को क्या कहा जाता है, सौम्य काशी के नाम से जाना जाता है। अब दूसरा जो नाम है उत्तरकाशी का वो है बाड़ाहाट। तो यहाँ पे प्राचीन में बारह गांव हुआ करते थे और यहाँ पे एक हाट लगता था। हाट का मतलब होता है जैसे मार्केट लगता है कुछ, या मंडी, मंडी लगती है जैसे, तो उसी को कहते हैं हाट। तो बारह गांव होने के कारण और यहाँ पे हाट लगने के कारण इसको कहा जाता है बाड़ा हाट। तो उत्तरकाशी के दो नाम है, एक सौम्य काशी और एक है आपका बाड़ा हाट। तो सौम्य काशी क्यों पड़ा? क्योंकि यहाँ पे वरुणा नदी और ये अस्सी गंगा के बीच है। जैसे वाराणसी है वरुणा नदी और अस्सी गंगा के बीच, वैसे उत्तरकाशी भी वरुणा नदी और अस्सी गंगा के बीच है, इसलिए इसको सौम्य काशी के नाम से जाना जाता है। अब देखो इसकी स्थापना कब हुई, तो उत्तरकाशी की जो स्थापना हुई थी 24 फरवरी 1960 को, 24 फरवरी 1960 को। उत्तरकाशी पहले टिहरी रियासत का एक हिस्सा था, फिर उन्नीस सौ उनचास में, जैसे मैं आपको टिहरी जिले वाली सीरीज में बता चुका हूँ कि उन्नीस सौ उनचास को जब टिहरी जनपद उत्तर प्रदेश का एक जनपद बना तो उस टाइम भी उत्तरकाशी टिहरी का ही एक हिस्सा था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, 1960 में उत्तरकाशी जनपद को टिहरी जनपद से अलग कर दिया गया 24 फरवरी 1960 को। तब बना एक उत्तरकाशी जनपद। अब देखो ये तो इसकी स्थापना हो गई। अब इसके पड़ोसी देशों की बात कर लेते पहले, तो पड़ोसी देश कौन है, मतलब जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है इसकी, या पड़ोसी इसके राज्य, पड़ोसी जिले कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले हम जो इसका पड़ोसी देश है उत्तरकाशी जनपद का, वो है आपका चाइना तिब्बत। ये है यहाँ से, यहाँ से लेकर और यहाँ तक, तो ये पूरा हिस्सा आपका चाइना तिब्बत का है। तिब्बत का था वैसे, चाइना इसको अपना मानता है, और ये उत्तरकाशी है। तो उत्तरकाशी राज्य जो क्या बनाता है, एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाता है। किस देश के साथ बनाता है? चाइना के साथ बनाता है। ये आपको नोट करनी है। अब देखो ऊपर से उसके बाद क्या है, यहाँ पे हिमाचल प्रदेश से यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये हिमाचल प्रदेश की सीमा है और उत्तरकाशी की सीमा है। तो एक तो चाइना तिब्बत के साथ बना रहा है अंतर्राष्ट्रीय सीमा, एक राज्य सीमा किसके साथ बना रहा है, तो वो बना रहा है हिमाचल प्रदेश के साथ। उत्तरकाशी कौन से राज्य के साथ सीमा बनाता है, तो ये बनाता है आपका हिमाचल प्रदेश के साथ। अब जनपदों की बात की जाए तो ये देहरादून हो गया, ये टिहरी हो गया, और ये हो गया रुद्रप्रयाग, और ये हो गया चमोली। तो इसका जो, इसके जो उत्तर में है, उत्तरकाशी के उत्तर में आपके क्या है, हिमाचल प्रदेश और चाइना तिब्बत है। पूर्व में, पूर्व इधर होता है तो पूर्व में कौन है, चमोली है। पश्चिम इधर है, पश्चिम में कौन है आपका, देहरादून है उत्तरकाशी के। और दक्षिण में कौन है, सटीक दक्षिण में कौन है, टिहरी जनपद है। अब देखो ये रुद्रप्रयाग हो गया, ये दक्षिण और आप इसको बोल सकते हैं पूर्व में, इधर पूर्व हो गया और इधर हो गया आपका दक्षिण। तो पूर्व और दक्षिण के बीच स्थित है आपका रुद्रप्रयाग, जो कि उत्तरकाशी जनपद से भी सीमा बनाता है। तो ये इसके क्या हो गए, पड़ोसी जिले, राज्य और जो देश है उत्तरकाशी जनपद के पड़ोसी, वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं। अब क्षेत्रफल की अगर बात करें उत्तरकाशी जनपद के, तो इसका क्षेत्रफल है कुल 8016 वर्ग किलोमीटर। वैसे अगर उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर सबसे बड़ा जिला है तो वैसे तो चमोली है। अगर वेबसाइट की बात करें, चमोली की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, तो वो उस हिसाब से सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जनपद कौन है, चमोली है। लेकिन अगर आयोग की बात करें तो आयोग यहाँ पे उत्तरकाशी जनपद को क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जनपद मानता है। तो आपको आयोग के ही अनुसार करना है, क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो आयोग उसी को सही मानता है। खैर अगर बाद में कोई उसमें वो कर सकता है तो बाद में क्वेश्चन भी उसमें ऑब्जेक्शन लग, लग सकता है, क्योंकि एक्चुअली अगर ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो उसमें उत्तरकाशी दिखाया गया है, सॉरी उत्तरकाशी नहीं चमोली। लेकिन अगर आयोग ने अभी तक जो एग्ज़ाम हुए हैं उसमें उत्तरकाशी जनपद को सबसे बड़ा जनपद माना है क्षेत्रफल की दृष्टि से। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि इसकी जो नेशनल हाईवे हैं यानी राष्ट्रीय राजमार्ग कौन कौन से उत्तरकाशी जनपद में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और इम्पोर्टेंट ये इसलिए हैं क्योंकि इनके नाम बदल दिए गए हैं। पहले अगर आपने अब तक जो पढ़े हैं वो अलग हैं, ठीक है, इनके नाम कुछ अपडेट किए गए हैं, तो वही मैं जो नए अपडेट नाम हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में तो वही आपको करने हैं अब, तो वही मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा। तो जो नेशनल हाईवे है, सबसे पहले बात करेंगे नेशनल हाईवे यानी राष्ट्रीय राजमार्ग 34 की, जो कहाँ से आता है, ये आ रहा है आपका ऋषिकेश से धरासू, ऋषिकेश चंबा से होते हुए धरासू में पहुँचता है। मैंने आपको पिछली वीडियो में ये बताया था कि चंबा सुरंग है जो इसी राजमार्ग पे है, तो यहाँ पे आपको सही करना होगा एन एच थर्टी फोर पे आप, ठीक है, ये एन एच थर्टी फोर इसका नया नाम है। तो इसी मार्ग पे आपकी चंबा सुरंग, और वो इसीलिए बनाई जा रही है ताकि डायरेक्ट अगर ऋषिकेश से जिसको डायरेक्ट धरासू या उत्तरकाशी आना है तो वो उस सुरंग से आ जा सके, और अब वो बनकर भी पूर्ण हो चुकी है। तो ये है आपका नेशनल हाईवे 34, और ये कौन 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 से मार्ग को जोड़ता है या किस किस स्थानों को जोड़ता है, तो यहाँ से धरासू से लेकर उत्तरकाशी से लेकर और गंगोत्री, तो धरासू टू गंगोत्री कौन सा नेशनल हाईवे है यानी राष्ट्रीय राजमार्ग है, तो वो है आपका एन एच थर्टी फोर। ये देखो मैंने यहाँ पे मैप में पूरा समझा रखा है, यहाँ पे यहाँ से गया, देखो जो मैंने ऐसे में समझा रखे हैं मैप में दर्शा रखे हैं वो क्या है, राष्ट्रीय राजमार्ग है, जबकि जो डॉट डॉट में है वो नदियाँ हैं। तो नदियों के बारे में तो आपको हम पार्ट थ्री में बताएंगे, तो नदियों पे आप आज आज आपने ध्यान नहीं देना है, तो सिर्फ राष्ट्रीय राजमार्ग पे ध्यान दीजिए। ये है एन एच थर्टी फोर, यहाँ से ये धरासू पहुँच गया। धरासू के बैंड के बारे में आपने सुना होगा, काफ़ी ये बड़ा बैंड है। और धरासू पे जब N S nine thirty four पहुँचता है तो यहाँ से एक और मार्ग निकलता है इस ओर यमुनोत्री की ओर। ये तो आगे जा रहा है उत्तरकाशी गंगोत्री की ओर, लेकिन ये यमुनोत्री की ओर जा रहा है। ये है नेशनल हाईवे 34। तो दो मार्ग आपको ध्यान रखने, एक है 134 जो कि धरासू से लेकर कहाँ जा रहा है, यमुनोत्री जा रहा है, और एक है यहाँ पे नेशनल हाईवे 34 धरासू से लेकर पहुँच गया ये उत्तरकाशी, और यहाँ से उत्तरकाशी भागीरथी के किनारे किनारे। अब देखो ये कहीं से भागीरथी के ऊपर साइड है, कहीं पर नीचे साइड है, तो यहाँ मैंने ऐसा दर्शा रखा, मैंने सीधे दर्शा रखा है, तो उसकी तो खैर वो तो आता नहीं एग्जाम में कि कौन सी साइड है। तो ये देखो यहाँ पे नेशनल हाईवे 34 और ये जा रहा सीधे आपका गंगोत्री तक। तो नेशनल हाईवे जो 34 है वो कहाँ से कहाँ तक है, धरासू से लेकर, मतलब उत्तरकाशी जनपद की मैं बात कर रहा हूँ, धरासू से लेकर आपका गंगोत्री धाम तक जाता है आपका नेशनल हाईवे 34। दूसरा जो नेशनल हाईवे है 134 वो है धरासू से लेकर जाता है बड़कोट तक, और बड़कोट में उसमें एक और राष्ट्रीय राजमार्ग जुड़ता है जो देहरादून से आ रहा है। देहरादून से आ रहा है नेशनल हाईवे 507। ये कहाँ से आता है आपका, विकासनगर कालसी देहरादून से लेकर, और कहाँ तक जाता है ये आपका बड़कोट तक। तो जो नेशनल हाईवे 507 ये देखो ये इधर देहरादून है, ठीक है, मैप में आप देखो यहाँ पे ये है आपका देहरादून, और यहाँ पे आ रहा नेशनल हाईवे 507 यानी 507 और बड़कोट में पहुँच गया। और बड़कोट में किस पे मिल गया, जो धरासू से आ रहा है नेशनल हाईवे 134, और आगे इसको नेशनल हाईवे 134 ही कहा जाता है। और कहाँ पहुँच जाता है ये, यमुनोत्री धाम में। ये आपका यमुनोत्री धाम है। इसमें तो खैर हम जब मंदिर वाली वीडियो बताएंगे तो यमुनोत्री धाम के बारे में आपको पूरी डिटेल्स बताएंगे। तो कुल मिला के देखो एक नेशनल हाईवे हो गया 34 जो धरासू से गंगोत्री जा रहा है, दूसरा नेशनल हाईवे हो गया 134 जो धरासू से लेकर यमुनोत्री जा रहा है, और जो तीसरा नेशनल हाईवे है वो देहरादून विकास नगर से होकर बड़कोट तक आता है। ये 134 यहाँ चला गया और 34 यहाँ चला गया। तो अब आपको नेशनल हाईवे भी याद हो जाएंगे। अब बात करते हैं नेशनल हाईवे यहाँ पे हो गए। अब बात करते हैं दर्रे। तो दर्रे क्या होते हैं, जो दो देशों या दो राज्यों को जोड़ते हैं। तो दर्रे मतलब दर्रे घाटियाँ टाइप की होती हैं, घाटियाँ होती हैं और बड़े-बड़े उनके इधर उधर क्या होते हैं, पहाड़ होते हैं। वैसे मैंने दर्रे आपको एक मैंने स्पेशल वीडियो बना रखी है, सर्च कर सकते हैं आप यूट्यूब में उत्तराखंड के दर्रे, तो सबसे ऊपर हमारी वीडियो आ जाएगी JARDHARI CLASSES की। और वहाँ मैंने शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से, और काफ़ी लोगों को वीडियो बहुत पसंद आ रही है लोगों को, तो उसको आप ज़रूर देखिएगा अगर आपको उत्तराखंड के सभी दर्रे शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से याद करने हैं। तो यहाँ पे हम सिर्फ उत्तरकाशी जनपद के दर्रे बताएंगे कि कौन-कौन से जो दर्रे हैं उत्तरकाशी जनपद और मतलब किस राज्यों को और किस देश को कौन सा दर्रा यहाँ पे जोड़ रहा है। तो सबसे पहले हम चाइना का जो दर्रा है यहाँ पे, चाइना और उत्तरकाशी के बीच, यानी चाइना तिब्बत और उत्तरकाशी जनपद के बीच जो दर्रे हैं, तो देखो नेलंग दर्रा। अब देखो जो ये नेलंग दर्रा है, इसकी एक घाट, यहाँ पे जो घाटी है उसको कहा जाता है नेलंग घाटी के नाम से, और नेलंग घाटी को कहा जाता है पहाड़ का रेगिस्तान या उत्तराखंड का लद्दाख। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये बन जाता है, उत्तराखंड का लद्दाख किसे कहा जाता है, नेलंग घाटी को कहा जाता है। और ये यहाँ पे नेलंग दर्रा है, तो यहीं पे हो गया आपकी नेलंग घाटी।
दूसरा दर्रा यहाँ पे थांगला दर्रा, ये भी चाइना तिब्बत को जोड़ता है। देखो ये नेलंग दर्रा भी चाइना तिब्बत को जोड़ता है, ठीक है। यहाँ से चाइना की सीमा शुरू होती है, यहाँ पे खत्म है। मुलिंगला ये भी आपका चाइना उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ता है। सांग चौकला ये भी आपका उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ता है। तो ये चार दर्रे हैं, कौन कौन से? नेलंग दर्रा, थांगला दर्रा, मुलिंग दर्रा और सांग चौकला, ये कौन कौन से उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच में है। अब देखो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की बात कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश और ये उत्तरकाशी है, तो श्रृंगकंठ दर्रा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। तो उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश में कौन सा दर्रा है? तो ये आपका श्रृंगकंठ दर्रा है। उसके बाद यहाँ पे देखो चमोली है, तो चमोली और उत्तरकाशी के बीच कौन सा दर्रा है? तो कालिंदी दर्रा। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे जूम करके देखो इसको, जूम आप इसको कितना भी कर सकते हैं, मैप को इस माध्यम से मैंने बना रखा है। तो कालिंदी दर्रा है आपका चमोली और उत्तरकाशी में। देखो ये मैप अगर आप ध्यान रखते हो तो आपको कोई चीज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपने मैप देखने हैं दो तीन बार और ख़ुद इसको बनाइए। इसका वैसे मैं आपको ऐप में इसका वो दे दूँगा मैं आपको पीडीएफ या फ़ोटो, जहाँ पे आपको नोट्स मिलेंगे। नोट्स आपको उत्तर जो जनपद सीरीज चल रही है वो भी उसके नोट्स आपको ऐप में ही मिलेंगे। तो इसका वहाँ पे फ़ोटो आप ले सकते हो और अपने हाथ से खुद मैप बना सकते हो अपने घर में भी। तो ये हो गए यहाँ पे दर्रे भी। और एक और दर्रा है बालीपास दर्रा, ये है बालीपास दर्रा। बालीपास दर्रा कहाँ कहाँ पे है? तो बालीपास दर्रा है आपकी हरकी दून, यहाँ पे हरकी दून है, हरकी दून और यमुनोत्री के बीच यहाँ पे क्षेत्र है हरकी दून और यहाँ पे यमुनोत्री है। तो जब प्रमुख पर्यटक स्थल बताऊंगा तो उसमें मैं आपको हरकी दून के बारे में डिटेल्स बताऊंगा। तो हरकी दून और यमुनोत्री के बीच कौन सा दर्रा है? यहाँ पे बालीपास दर्रा ही आपको ज़रूर नोट करना है। तो यहाँ पे सभी दर्रे लगभग कंप्लीट हो चुके हैं। अब अब बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं प्रमुख बुग्याल है जो उत्तरकाशी जनपद में। देखो बुग्याल कौन होते हैं? घास के मैदान होते हैं। तो बुग्याल भी कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और बहुत सारे बुग्याल हैं यहाँ पे उत्तरकाशी जनपद में। तो इधर देखो पहले ये गोमुख है, यहाँ से भागीरथी नदी निकल रही है और यहाँ कहाँ पहुँचती है वो गंगोत्री पहुँचती है। तो खैर ये तो मैं आपको नदी सिस्टम में बताऊँगा। अब देखो भागीर गोमुख मैंने इसलिए आपको बताया, यहाँ पे जो उद्गम स्थल है भागीरथी नदी का, उसी के निकट में स्थित है तपोवन। तो तपोवन एक क्या है यहाँ पे? तपोवन बुग्याल। तो तपोवन बुग्याल का है आपका, ये है आपका उत्तरकाशी जनपद में जो गोमुख के पास है। दूसरा जो बुग्याल है वो है आपका पंवाली कांठा बुग्याल। अब देखो पंवाली कांठा बुग्याल है, मैंने आपको टिहरी जनपद में बताया था कि ये टिहरी जनपद में है, लेकिन आपको एक चीज़ और नोट करनी है कि जो पंवाली कांठा बुग्याल है वो टिहरी और उत्तरकाशी जनपद दोनों में फैला हुआ है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे पंवाली इधर दिखा दिया, कांठा इधर दिखा दिया, ताकि आप लगा सको कि ये क्या है, ये उत्तरकाशी का, ये टिहरी का क्षेत्र है, ये उत्तरकाशी का क्षेत्र है। तो टिहरी और उत्तरकाशी क्षेत्र में आपका पंवाली कांठा बुग्याल।
उसके बाद यहाँ पे आपका दयारा बुग्याल, तो इनके बारे में ज़्यादा पूछता नहीं, सिर्फ यही पूछता है, सिर्फ नाम पूछ दिया और ये पूछता है कि ये बताइए कि दयारा बुग्याल कौन से जनपद में है या आपका तपोवन बुग्याल कौन से जनपद में है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। उसके बाद यहाँ पे कुछ अन्य बुग्यालों के बारे में बात करते हैं, लेकिन उनकी मेरे को एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ पे मालूम नहीं चल पाई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो केदार कांठा बुग्याल हो गया, केदार खर्क बुग्याल हो गया, दयारा बुग्याल मैंने आपको बता दिया है, तपोवन बुग्याल भी आपको बता दिया है, कुश कल्याण बुग्याल, देवदामनी बुग्याल, सोनगढ़ बुग्याल, हरकी दून बुग्याल, यहाँ पे जैसे आपको बताया था ना हरकी दून यहाँ पे है, ये आपका सुपिन रेंज में, हरकी दून का है आपका सुपिन रेंज में। ये सुपिन नदी आ रही है, ये रूपी नदी आ रही है, सुपिन नदी को ही टोंस नदी कहते हैं और आगे इसको टोंस नदी के नाम से ही जाना जाता है। और फिर ये देहरादून में आगे यमुना नदी से संगम करती है। तो ये तो खैर नदी सिस्टम में कंप्लीट होगा। तो यहाँ पे इधर है आपका हरकी दून और हरकी दून बुग्याल। उसके बाद जो आठवां बुग्याल है वो है मानेक बुग्याल, और नौवां एक मैंने आपको ये तो खैर मैंने पंवाली कांठा भी आपको बता दिया। तो इतने सारे बुग्याल हैं यहाँ पे जो कि उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, सभी आपको नोट करने हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे उत्तरकाशी जनपद के प्रशासनिक ढांचे की, यानी यहाँ पे लोकसभा सीटें, विधानसभा सीटें, विकासखंड और अन्य कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ यहाँ पे आपको देने वाला हूँ। अब देखो यहाँ पे जो जो लोकसभा क्षेत्र है वो टिहरी क्षेत्र के ही अंतर्गत आता है, उत्तरकाशी क्षेत्र। टिहरी में एक लोकसभा सीट है और टिहरी क्षेत्र के अंतर्गत आता है। जो उत्तरकाशी जनपद है वो भी टिहरी लोकसभा क्षेत्र में ही आता है। विधानसभा क्षेत्रों की बात करें तो उत्तरकाशी जनपद में यहाँ पे तीन विधानसभा क्षेत्र हैं, यानी तीन सीटें विधानसभा की। अब देखो वैसे क्षेत्रफल की दृष्टि से तो काफ़ी बड़ा ही जनपद है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ तीन ही सीटें हैं। जैसे आपको पता है कि टिहरी जनपद में छः सीटें हैं, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से टिहरी जनपद कम है, लेकिन एक्चुअल जो जनसंख्या है टिहरी की वो बहुत ज़्यादा है उत्तरकाशी। उत्तरकाशी में जो जनसंख्या है वो कम है, इसीलिए जनसंख्या के आधार पर ही यहाँ पे सीटें होती हैं। तो तीन सीटें कहाँ कहाँ हैं, एक गंगोत्री सीट है, एक पुरोला सीट है और एक यमुनोत्री सीट है। तो इसमें जो ये पुरोला सीट है ये है एसटी की सीट, तो ये आपको नोट करनी है। एसटी सीट उत्तरकाशी जनपद में कौन सी विधानसभा सीट है, तो वो है आपकी पुरोला सीट। अब यहाँ पे विकास खंडों की बात करें तो टोटल छः विकास खंड है यहाँ पे उत्तरकाशी जनपद में, चिन्यालीसौड़, पुरोला, नौगांव, डुंडा, भटवाड़ी, मोरी। तो इनको आप मैप पे भी देख सकते हैं, मैप पे मैंने ये दिखा रखे हैं, ये विधानसभा क्षेत्र भी है और विकास खंड भी, चिन्यालीसौड़ हो गया, पुरोला भी दिखा रखा है, नौगांव भी दिखा रखा है। अब जनसंख्या की बात कर लेते हैं तो कुल जनसंख्या है जो उत्तरकाशी जनपद की वो है यहाँ पे तीन लाख तीस हज़ार छियासी, ये दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार है। और जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने व्यक्ति हैं, यानी एक किलोमीटर में कितने व्यक्ति हैं यहाँ पे, तो वो है लगभग इकतालीस, ठीक है, फोर्टी वन है यहाँ पे जनसंख्या घनत्व। लिंगानुपात यानी मेल फीमेल मतलब प्रति हज़ार पुरुषों में कितनी महिलाएं हैं, तो नौ सौ अट्ठावन। लिंगानुपात कितना है उत्तरकाशी जनपद में, नौ सौ अट्ठावन है। कुल साक्षरता दर की बात करें तो seventy five point eight two percent है और पुरुष साक्षरता दर की बात करें तो अट्ठासी दशमलव सेवन नाइन परसेंट और महिला साक्षरता यहाँ पे sixty two point three five percent. तो ये हो गया यहाँ पे जो प्रशासनिक ढांचा हो गया, जनसंख्या के बारे में मैंने आपको उत्तरकाशी जनपद के बारे में बताया है। बाकी आपको कल हम आपको प्रमुख मंदिरों, प्रमुख पर्यटक स्थल और साथ ही साथ क्या बताएंगे, जो भी प्रमुख मेले हैं उत्तरकाशी जनपद में लगते हैं। और पार्ट थ्री में नदी सिस्टम हो गया, परियोजनाएं हो गया, कुंड, जलप्रपात, प्रमुख ताल, ये सारे टॉपिक लगभग कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये मैप आपको मिल जाएगा हमारे ऐप में या इंस्टाग्राम में। अगर आप हमें फॉलो करते हैं तो इंस्टाग्राम से भी आप इस ऐप को ले सकते हैं और ख़ुद इस मैप को बनाने की कोशिश ज़रूर करें। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको हमारी ये जनपद सीरीज़ पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपने राय ज़रूर दें कैसे आपको इस सीरीज़ लग रही है, और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।